जब भी हमने कोई question करना है हमने एक चीज याद रखनी कि हमने अपने basics नहीं छोड़ने हैं जैसे हमने अपने basics छोड़ दिया हमारे सारे questions वेलत होने लग देंगे अब इसका क्या मतब था मैं इसलिए हर चीज बाहर एक एक करके लिख रहा हूँ उसको हम suppose करेंगे x percent जो है वो out of 100 होता है और off जो है वो multiplication है अब हम इस statement को numbers में एक करके लेके आँगे 35 is equal to x what percent of 200 तो वो बनेगा 200 x मैं वैसी उसको transfer कर रहा हूँ उससे कोई फार्क नहीं पड़ेगा आप कोई समझेंगे कि यहां पे क्यों लेया यहां पे इससे कोई फार्क नहीं पड़ेगा 2x over 100 is equal to 35 which is going to be x is equal to 35 times 100 over 200 which is going to be x is 17.5 तो सबसे ज्यादा important होता है कि जो हम लिख रहे हैं जो हमेरे पास है given हमने बस एक statement आगे उसको एक दम से करनी लेना तो उसको properly interpret करने है जैसे 35 is उसके बाद equal का sign लगाना है but x percent 100 times और फिर वो 200 लगाना है ठीक है